नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त सुशील द्विवेदी और स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Dwivedi classes Prayagraj में। तो दोस्तों अभी मैंने कल अपलोड किया था एक वीडियो जिस पर बात किया था हमने कि एन टी पी सी का syllabus क्या होगा, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आने हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। अगर आपने एन टी पी सी का भी फॉर्म डाल रखा है और अभी आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां जाके उस वीडियो को ज़रूर देख लें, ठीक है। और कल ही मैंने Vbodmas पे एक वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप उस रूल को ज़रूर पढ़ लें जो कि ग्रुप डी में भी आना है और एन टी पी सी में भी आना है। तो दोस्तों मैं शुरू कर रहा हूं रेलवे के लिए एक खास सीरीज़, तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल से जुड़े ताकि आप लोगों को फ़ायदा हो सके। तो चलिए शुरू करेंगे। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे आरआरसी ग्रुप डी में चयन प्रक्रिया क्या है और उसका syllabus क्या है। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि यहाँ पे तीन चरण होते हैं। सी बी टी यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, P E T physical eligibility test होता है और दस्तावेज सत्यापन और चिकित्सा। यानी कि सबसे पहले तो ये आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, ठीक है। और फिर पी ई टी शारीरिक दक्षता मीन्स आप जानते हैं फिजिकली आपको जो दौड़ वगैरह होनी है, ठीक है। लास्ट में वही दस्तावेज सत्यापन यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। तो परीक्षा patttern की बात करें तो यहाँ पे आप देख लीजिए टोटल हंड्रेड मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, है ना। और कितने क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, ठीक है, यानी हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स के। तो यहाँ पे देख लीजिए किस कितने किस पे हैं। जनरल साइंस से पच्चीस क्वेश्चन है जो कि पच्चीस मार्क्स के होंगे। मैथमेटिक्स के पच्चीस क्वेश्चन हैं, ये भी पच्चीस मार्क्स के होंगे, यानी कि सभी इक्वली डिवाइड हैं, ठीक है। और जनरल इंटेलिजेंस जिसे हम रीजनिंग भी कह सकते हैं, उसमें थर्टी क्वेश्चन होंगे और थर्टी मार्क्स का होगा। और जनरल अवेयरनेस या सामान्य जागरूकता जिसे कहते हैं, इस पे बीस क्वेश्चन होंगे और बीस मार्क्स के होंगे। तो कुल सौ क्वेश्चन होंगे और सौ मार्क्स के होंगे। तो आइए देखते हैं किस सब्जेक्ट में क्या क्या syllabus है, क्या क्या टॉपिक है। मैथमेटिक्स की मैं बात करूं तो नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धति, बॉडमास, इस पे मैंने आज ही वीडियो अपलोड किया है, उसे ज़रूर आप लोग देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। डेसिमल्स यानी दशमलव से संबंधित, फ्रैक्शंस यानी कि भिन्न होगा, L C M H C F, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। रेशियो एंड प्रोपोर्शन जिसे हम अनुपात एवं समानुपात कहते हैं, परसेंटेज यानी कि प्रतिशतता, ठीक है। मेंसुरेशन, क्षेत्रमिति, टाइम एंड वर्क, समय और कार्य, टाइम एंड डिस्टेंस यानी समय और दूरी। फिर क्या है, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्रॉफिट एंड लॉस यानी कि लाभ और हानि, अलजेब्रा बीजगणित, ज्योमेट्री एंड ट्रिग्नोमेट्री, ज्यामिति और त्रिकोणमिति, एलिमेंट्री स्टैटिक्स, यानी कि सांख्यिकी से रिलेटेड होगा, स्क्वायर रूट, वर्गमूल वर्गमूल और फिर उसके बाद में एज कैलकुलेशन, एज से रिलेटेड क्वेश्चन होगा, calendar and clock, pipes and cistern, ये भी टाइम एंड वर्क से ही रिलेटेड होता है। ठीक है, तो ये मैथमेटिक्स के टॉपिक रहे। आइए अब देख लेते हैं जनरल इंटेलिजेंस यानी कि रीजनिंग में analogies, alphabetical and number series. अब देखते हैं जैसे कि क्वेश्चन में अल्फ़ाबेट किसी सीक्वेंस में रख दिए गए या नंबर्स रख दिए गए और उसमें मिसिंग टर्म पूछ लिया जाए या फिर आगे का टर्म पूछ लिया जाए। Coding decoding, mathematical operations, relationship, सहभागिता, syllogism, jumbling, Venn diagram, data interpretation and sufficiency, conclusions and decision making, similarity and difference, analytical reasoning, classification. General science की बात करूं मैं तो जनरल साइंस में यहाँ पे क्या क्या सब्जेक्ट होंगे, जैसे फिजिक्स के कुछ टॉपिक हो सकते हैं। फिजिक्स में आपका जैसे ये है यूनिट्स एंड मेजरमेंट, ठीक है, मापन से संबंधित है। Force and laws of motion यानी गति के नियम, वर्क एनर्जी एंड पावर, कार्य ऊर्जा और शक्ति, ग्रेविटेशन जिसे गुरुत्वाकर्षण कहते हैं, प्रेशर यानी दाब, साउंड आवाज़ ध्वनि, वेव्स तरंगे, हीट उष्मा, फ्रिक्शन घर्षण, ठीक है, लाइट से रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन यानी परावर्तन और अपवर्तन, फिर करंट इलेक्ट्रिसिटी, मैग्नेटिज्म चुंबकत्व जिसे कहते हैं, magnetic effect of electric current विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स, इन्वेंशंस यानी खोजें क्या क्या हैं, और important discoveries relating to physics, source of energy ऊर्जा के स्रोत। ठीक है, केमिस्ट्री में अगर हम देखें और बात करें तो पीरियोडिक क्लासिफिकेशन आवर्तकाल से संबंधित है ये, आवर्ती वर्गीकरण, chemical bonding, oxidation reduction, combustion and flame, acid bases and salts, electrolysis, carbon and its compound, fuels, metallurgy, synthetic fibre and plastic, metals and non metals, common facts and discoveries in chemistry. Life science की बात करें तो introduction, classification of organism, cytology, genetics, heredity and evolution, botany, classification of plant kingdom, plant morphology, plant tissue, photosynthesis, plant hormones, plant diseases, ecology and environment, pollution, zoology, zoology में classification of animal kingdom, animal tissue, human blood, organ and organ system, human blood and blood groups, human eye, nutrients. General awareness की बात करें जिसे कि हम सामान्य जागरूकता भी कह सकते हैं, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या क्या चीज़ें हैं, current affair in science and technology यानी विज्ञान और प्रौद्योगिकी से संबंधित करंट अफेयर, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, कल्चर, सभ्यता संस्कृति, personalities, economics, politics and any others any other subject importance. तो दोस्तों ये रहे syllabus आपके, इसी बेस पर आपको तैयारी करनी है। जैसा कि आप जानते हैं पंद्रह दिसंबर से एग्जाम डेट घोषित हो चुकी है, सो लग जाइए जी जान से और सफलता हासिल करिए। तो दोस्तों अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। मिलता हूँ अगली अपडेट के साथ। Thank you.